हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। ये वो ये Percentage basic का पार्ट थ्री है। दो पार्ट पहले हो चुके हैं, तो आप उनको जाके देखिए, उनमें क्या क्या चीज़ बेसिक डिस्कस करेंगे। ये बेसिक का पार्ट थ्री और लास्ट पार्ट होगा। इसके बाद चीज़ें सारी फिर कंपटीशन लेवल पे चलेंगी। परसेंटेज के क्वेश्चन कंपटीशन में कैसे हम सॉल्व करते हैं। तो इससे पार्ट थ्री डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। पार्ट टू में मैंने कुछ एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक बताई थी और वो ऑलमोस्ट सारे ही जो अपकमिंग चैप्टर्स हैं, चाहे परसेंटेज हो गया, सॉरी जहाँ प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, एस आई सी आई हो गया, डिस्काउंट हो गया, उनमें यूज़ होती है। तो उसका पार्ट वन पहले थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, ट्रिक थी क्या, और उसके बाद फिर इसका जो जो ट्रिक का पार्ट टू है उस पर आते हैं। तो ट्रिक ये थी कि अगर कोई अगर कोई वैल्यू ए है, वो कोई वैल्यू ए वो एरो से आप समझिए कि ज़्यादा है, पच्चीस परसेंट ज़्यादा है ये किससे, बी से। तो क्वेश्चन ट्रिक ये थी कि तो ये बताना है कि डायरेक्टली बताएंगे हम, ये इस ट्रिक से ये बताते थे कि बी जो है वो ए से कितना कितना कम है परसेंटेज में। तो इसके लिए क्या करते थे हम, ए को एक ही परसेंटेज की तोड़ते थे। एक ए को क्या बोलते हैं, एक बटा चार, one by four, one by four बोलते थे। और कुछ नहीं करना, फिर इसमें आगे one upon four plus one is equals to one by five हो गया, न्यूमरेटर को जोड़ देंगे और ये कितना होता है, ये होता है ट्वेंटी परसेंट। ये इसका आंसर आता था। मतलब अगर पच्चीस परसेंट कोई चीज़ बढ़ी हुई है तो दूसरी चीज़ उससे बीस परसेंट घटी होगी। ये I hope आपको रिवाइज हो गया होगा। अब इसका पार्ट टू देखते हैं आज। पार्ट टू ये है कि अगर कोई वैल्यू x है और वो अगर कोई वैल्यू x है और वो n upon n by d से घट रही है, तो y जो होगा वो n upon n sorry d minus n से बढ़ जाएगी। ये कंसेप्ट है कि दोबारा एक बार सुन लीजिए। कोई वैल्यू x है, यहाँ पे आते हैं, कोई वैल्यू a है, एग्जाम्पल पे ले लेते हैं, कोई वैल्यू a है और वो पच्चीस परसेंट से पच्चीस परसेंट कम है b से, तो बताना यह है कि b कितनी ज़्यादा होगी a से। तो पच्चीस परसेंट का मतलब क्या हुआ, एक बटा चार। तो मैंने आपको बताया अभी यहाँ पर आपको बताया है कि n upon D से अगर कोई वैल्यू घट रही है तो n upon d minus n से दूसरी वैल्यू बढ़ जाएगी। मतलब One upon four minus one कितना हो जाएगा, थ्री, और थ्री को मैंने आपको परसेंटेज में पढ़ा रखा है, वन बाई थ्री की परसेंटेज वैल्यू क्या होती है, तैंतीस एक बटा तीन परसेंट। I hope चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। ये ट्रिक है, इसको आप याद रखिए। अब ये ट्रिक आपका प्रॉफिट एंड लॉस में भी यूज़ होगी, डिस्काउंट में भी यूज़ होगी, एस I C I में भी यूज़ होगी। लेकिन हम जो आज क्वेश्चन करेंगे वो आज हम प्रैक्टिस करेंगे, सारे क्वेश्चन परसेंटेज के क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे कि इस ट्रिक को लगाते कैसे हैं डायरेक्टली। ये आपको देखना है कि इस ट्रिक को लगाते कैसे हैं, ठीक है। चलिए मैं एग्जाम्पल लेता हूँ। पहला एग्जाम्पल, एग्जाम्पल वन में क्या है कि मान लीजिए कि ए है, बी है, ए की सैलरी पच्चीस परसेंट कम है बी की सैलरी से। पहले सिंपल से एग्जाम्पल लेते हैं बी की सैलरी से, तो बताना है कि बी की सैलरी कितनी ज़्यादा होगी ए से। तो अब आप इसको याद कैसे रखेंगे कि किसमें, मतलब कौन सी ट्रिक में डी माइनस एन माइनस करना है, कौन सी ट्रिक में एन प्लस करना है। तो आप एक चीज़ देखिए, अगर आप इसको क्वेश्चन को जब पढ़ेंगे तो अगर आप ऐसे बोलेंगे कि ए की स्टार्टिंग में बोल देगा ए की सैलरी या ए की कुछ भी जो कमोडिटी दे रखा होगा कुछ भी कंपेयर करने के लिए वो कम है, अगर ये वर्ड दिख जाए कम है, कम है का मतलब ये हो जाएगा कि आपको N upon D minus N लगाना है। अगर स्टार्टिंग में मिल जाए कि ए की सैलरी पच्चीस परसेंट ज़्यादा है, ज़्यादा है अगर, तो ज़्यादा अगर आ जाए, ज़्यादा आ जाए तो आपको समझ, तो तुरंत दिमाग में आपको आना चाहिए कि N upon D plus N लगाना है मुझे, दूसरे की दूसरे की वैल्यू कितनी कम होगी या कितनी ज़्यादा होगी वो क्वेश्चन पर डिपेंड करेगा। तो I hope आपको ये भी कंफ्यूजन दूर हो गया हो कि डी माइनस एन कहाँ करना है, डी प्लस एन कहाँ करना है। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं जो अभी हमने सीखा है कि ए ए की सैलरी जो है वो sixteen two by three percent कम है बी की सैलरी से, बी की सैलरी से, तो बताना है बी की सैलरी ए की सैलरी से कितने परसेंटेज ज़्यादा होगी। कुछ नहीं है, क्या करना है आपको पता है कि इसको एन बाई डी में तोड़ लेंगे। सोलह एक दो बटे तीन की वैल्यू क्या होती है, एक बटा छः और एक बटा छः, और इसके आगे आपको पता है क्या करेंगे, एन में डी में से एन माइनस कर देंगे, तो मतलब कितना आ जाएगा one by five, one by five को कितने हैं ट्वेंटी परसेंट। तो अगर ए की सैलरी बी की सैलरी से सोलह दो बटे तीन कम है तो बी की सैलरी ए की सैलरी से बीस परसेंट ज़्यादा होगी। इस कंक्लूजन से आप एक कंक्लूजन और निकाल सकते हैं। कंक्लूजन क्या आएगा, कंक्लूजन ये आ सकता है कि अगर कोई वैल्यू सोलह दो बटे तीन परसेंट से घटती है माइनस होती है और वो बी पे आता है, ये ए है, ये वैल्यू है, तो अगर उस वैल्यू को बीस परसेंट से बढ़ा दूंगा मैं तो मुझे वही वैल्यू दोबारा मिल जाएगी। ये एक और कंक्लूजन निकल गया इससे। तो आप याद रखिए, ये चीज़ें याद रखिए कि सोलह दो बटे तीन परसेंट अगर घट रहा है तो वही वैल्यू अगर मुझे दोबारा प्राप्त करनी है, दोबारा लानी है, तो बीस परसेंट बढ़ा दूंगा। जो आई है वैल्यू घटाने के बाद, सोलह दो बटे तीन परसेंट घटाने के बाद जो वैल्यू आई है बी, अगर उसको मैं बीस परसेंट से बढ़ा दूंगा तो मुझे दोबारा ए मिल जाएगा। एक ही कंक्लूजन निकल गया। अब एग्जाम्पल नंबर दूसरा देखते हैं, थोड़ी टफ वैल्यू ले सक लेते हैं, और सारी वैल्यू में मैं वही लूँगा जो थोड़ी टफ होती हैं, पच्चीस बीस परसेंट नहीं लूँगा। मान के चलिए कि रोहित को, रोहित जो है वो fourteen point two eight percent आपका एक्सपेंडिचर पे ज़्यादा खर्च, कम खर्च करता है एज कंपेरिजन टू, तुलना में किसके, अमन के। रोहित जो है चौदह पॉइंट दो परसेंट अपनी सैलरी का एक्सपेंडिचर पे कम खर्च करता है अमन की। तो ये बताना है अगर रोहित और अमन की सैलरी बराबर है तो अमन रोहित की सैलरी पे कितना परसेंट ज़्यादा खर्च करेगा। कहने का मतलब है कि दोनों के एक्सपेंडिचरों को बताना है कि कितना ज़्यादा अमन का एक्सपेंडिचर रोहित के एक्सपेंडिचर से कितना ज़्यादा होगा, क्योंकि रोहित चौदह पॉइंट दो आठ परसेंट कम खर्च करता है। तो बस कुछ नहीं है, चौदह दो बटे आठ, चौदह पॉइंट टू एट को क्या लिख सकते हैं हम, वन वन बाय सेवन। पहले बताया था, इसका याद करने की भी ट्रिक बताई थी। चौदह होगा तो सात आएगा और सात होगा तो नीचे चौदह आएगा। कुछ नहीं है, सात में से एक माइनस कर देंगे, डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा, एक बटा छः, और एक बटा छः को हम क्या लिख सकते हैं, सोलह दो बटे तीन आंसर। मतलब अमन अगर fourteen point two eight percent कम खर्च करता है तो, सॉरी रोहित अगर fourteen point two eight percent कम खर्च करता है तो अमन sixteen two by three percent ज़्यादा खर्च करता है। एक और एग्जाम्पल लेता हूँ कि आपका मान के चलिए कि हाँ कि कोई बंदा है रवि, रवि कोई बंदा है, उसकी हाइट जो है, उसकी हाइट आपका और ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट कम है किससे, मान लीजिए कोई शास्त्री है, शास्त्री से ग्यारह पॉइंट वन वन परसेंट कम है शास्त्री से, तो शास्त्री की हाइट रवि की हाइट से कितनी ज़्यादा है। कुछ क्या करेंगे, ग्यारह पॉइंट वन वन को क्या लिख सकते हैं हम, वन बाय नाइन, और वन बाय नाइन में से नौ में से घटा दो कितना आ जाएगा, एक बटा आठ। एक बटा आठ को क्या लिख सकते हैं हम, twelve point two five percent. मतलब शास्त्री की हाइट रवि की हाइट से twelve point two five percent ज़्यादा होगी।
ठीक है, I hope चीज़ें समझ में क्लियर हो रही होंगी। और लेता हूँ इसको भी, मैंने percent eleven point one one percent को भी याद करने का तरीका बताया था क्या, कि अगर इलेवन पॉइंट वन वन होगा तो न्यूमरेटर में वैल्यू आएगी नाइन, और अगर nine point zero nine percent लिखा होगा तो न्यूमरेटर में वैल्यू डिनोमिनेटर में वैल्यू आएगी ग्यारह। ठीक है, इसको भी आप ऐसे याद कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। आ, मान के चलिए कि सुमित सुमित है, सुमित के यहाँ सुमित की जो हाइट है, सॉरी सुमित के पास जो रुपए हैं वो आ, ले लेते हैं, कोई और परसेंटेज वैल्यू लेते हैं। मान के चलिए आपका thirty three point one three percent, Sumit के पास रुपए thirty three point one three percent कम है as compare as compare to Rajan. Sumit के पास तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट कम रुपए हैं राजन की तुलना में, तो राजन के पास सुमित की तुलना में कितने परसेंट ज़्यादा रुपए हैं? तो क्या करेंगे, तैंतीस एक बटा तीन परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, एक बार दोबारा से देखेंगे, एक बटा तीन। अब आपको पता है ये आ गया न्यूमरेटर बटे डिनोमिनेटर की फॉर्म में, और हमने सेकंड ट्रिक क्या समझी थी, अगर कम हो सुमित, मैंने बोला ना सुमित के पास तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट रुपए कम है, अब कम आ गया तो डी माइनस एन होगा, तो ये हो गया, तो मतलब डी माइनस एन क्या मतलब तीन में से एक घटा देंगे, कितना बचेगा एक बटा दो। एक बटा दो को क्या लिख सकते हैं हम, फिफ्टी परसेंट। तो राजन के पास पचास परसेंट रुपए ज़्यादा होंगे। तो आपने एक चीज़ नोटिस करी, मेरे ख्याल से करी ली होगी, कि अगर सोलह पॉइंट तीन तीन सोलह बट सोलह सही दो बटे तीन परसेंट घटाएंगे तो बीस परसेंट से बढ़ाना होगा, तो ये रिजल्ट निकल के आ गए। अगर fourteen point two eight percent से कम करेंगे तो सिक्सटीन पॉइंट टू थ्री बढ़ाना होगा, अगर वही वैल्यू चाहिए। Eleven point one one percent से कम करेंगे तो twelve point two five percent से बढ़ाना होगा उसी वैल्यू को, तो वही वैल्यू मिल जाएगी जो जिससे हमने कम करा है। अब तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट से कम करा है तो पचास परसेंट बढ़ा देंगे तो वही वैल्यू मिल जाएगी। जैसे कि कोई वैल्यू ये ए है, ए को मैंने तैंतीस एक बटा तीन परसेंट से घटा दिया, माइनस साइन लगा दिया, घटा दिया, तो मुझे बी मिला। इस चीज़ को समझिए, दिमाग में बिठाइए आप। तो अब मुझे दोबारा ए लेना है, मुझे दोबारा बी से ए पे आना है, तो क्या करूंगा, अगर मैं बी को पचास परसेंट से बढ़ा दूं तो मुझे दोबारा ए मिल जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं रहेगी। अब इसका मैं आपको एग्जाम्पल दे दूं एस पी सी पी में और डिस्काउंट में। चैप्टर बकाया पढ़ाया नहीं है अभी, लेकिन एक आपको आइडिया मिल जाएगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट है सीखना। एस पी जो है वो दिया है दो सौ लॉस हो रखा है कितने का, बीस परसेंट का, तो सीपी बताना है। नॉर्मली हम क्या करते हैं, हम वो आप फॉर्मूले के थ्रू कर सकते हैं या फिर लॉस को आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके कर सकते हैं, ऐसे आप लिख सकते हैं, लेकिन हम डायरेक्ट मारेंगे। डायरेक्ट कैसे मारेंगे, अब देखो क्या है कि इसको मतलब इस चीज को दिमाग में बिठाइए कैसे करेंगे। लॉस हुआ है, लॉस हुआ है, ठीक है, लॉस यहाँ पे हो रखा है, मतलब जो एसपी होगा वो बीस परसेंट कम है किससे, सीपी से। अब मैंने यहाँ पे क्या वर्ड यूज करा, कम है। कम जैसी आपको दिमाग में आया कम है, तो मतलब हम यहाँ पे कौन सी ट्रिक लगाएंगे, N upon D minus N, मतलब N upon D minus N बीस परसेंट एक बटा चार, और चार में से बीस परसेंट कितना होता है, एक बटा पाँच, और एक बटा पाँच और एक घटा देंगे तो एक बटा चार, मतलब पच्चीस परसेंट। तो मतलब एसपी से सीपी पच्चीस परसेंट ज्यादा होगा। पच्चीस परसेंट कितना होगा, एक बटा चार, मतलब एक बटा चार हुआ पचास, मतलब ढाई सौ ज्यादा होगा। सीधे मारेंगे। I hope आपको चीज समझ में आई होगी। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। एसपी दिया हुआ है भाई वन एट्टी, ठीक है, इस बार प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट परसेंट दिया हुआ है कितना आपको, मान लीजिए thirty three point one three percent का प्रॉफिट दिया हुआ है। अब सीपी पूछा है, अब सीपी पूछा है मतलब अब आप देखिए कि तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट सीपी एसपी ज्यादा है। प्रॉफिट हुआ तो सिंपल सी बात है एसपी तो ज्यादा होगा, एसपी ज्यादा है। जैसे ही आपके दिमाग में आया कि हाँ एसपी तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट ज्यादा है, तो ज्यादा आया तो ज्यादा, जैसे ही आपके दिमाग में ये ज्यादा वर्ड आया, ज्यादा का मतलब ये है, ट्रिक कौन सी लगेगी, N upon D plus N, मतलब क्या होगा कि तैंतीस से क्या लिख सकते हैं, एक बटा तीन और इसमें एक जोड़ देंगे एक बटा चार, चार, मतलब एसपी से सीपी पच्चीस परसेंट ज्यादा होगा। ज्यादा होगा का मतलब इसमें पच्चीस परसेंट जोड़ दो इसका, एक बटा चार, चार चौक सोलह, दो और चार पंजे बीस, मतलब फोर्टी फाइव आपको जोड़ना पड़ेगा। फोर्टी फाइव जोड़ दे रहे हैं, पाँच आठ चार बारह, दो और टू टू फाइव, सीधे आ गया आंसर। I hope इस तरीके से आप देखिए एसपी सीपी में कितना अच्छा रोल है। और भी जो चीजें आएंगी, इसकी डिस्काउंट का एक एग्जाम्पल देख लो, इसको चाहे करना चाहे मत करना, मतलब इसको मैं आपको बस इतना बता रहा हूँ कि ये जो ट्रिक है इसका यूज कहाँ कहाँ और हो सकता है, तो इसको सीरियसली समझो। करनी चीज वही है जो पहले आपको बताई गई है कि लगा लगा के देख लो इसको। जब प्रॉफिट लॉस के चैप्टर पे आएंगे तब वहां पे इसको और अच्छे तरीके से करेंगे। अब भाई डिस्काउंट दिया हुआ है कितना, ट्वेंटी परसेंट का, ठीक है, और एसपी दिया हुआ है कितना, दो सौ। अब अब हमें एम पी निकालना है, तो एम पी निकालना है कहने का मतलब है कि एस पी मतलब डिस्काउंट दिया हुआ है, मतलब लॉस हुआ है ना, तो एस पी जो है वो बीस परसेंट कम है। अब जैसे ही आपने कम आया, कम का दिमाग में आपका आया, तो वैसे ही कम का दिमाग में आपके आया तो आप क्या लगाओगे, N upon D minus N, N upon D minus N, और एक बटा एक बटा बीस को बीस परसेंट को ले सकते हैं हम एक बटा पाँच, एक बटा पाँच आ जाएगा। बीस परसेंट को क्या लिख लेंगे, एक बटा पाँच, और न्यूमरेटर को घटा देंगे डिनोमिनेटर से, तो कितना आ जाएगा एक बटा चार, और एक बटा चार को हम क्या लिख सकते हैं, पच्चीस परसेंट। तो मतलब आपका एस पी जो है, एम पी जो है वो एस पी से पच्चीस परसेंट ज़्यादा होगा, मतलब पचास, मतलब ढाई सौ, सीधे सीधे ढाई सौ लिख दिया आपने, समझ रहे मेरी बात। तो आई ये इस तरीके से डिस्काउंट में, बट्टे के चैप्टर में, एस पी सी पी में इस तरीके से ये चीज़ ट्रिक यूज़ होती है। तो जहाँ पे क्वेश्चन थोड़े बड़े लेवल के आते हैं, यहाँ पे जल्दी जल्दी S P C P count करना पड़ता है, तो हम इसी तरीके से काउंट करते हैं। तो आपको एक चीज़ समझ में, और जो मैंने आपको ये बताया ये रिजल्ट भी याद रख लीजिएगा कि अगर सोलह परसेंट घटाएंगे तो बीस परसेंट बढ़ाना पड़ेगा, अगर fourteen point two eight percent घटाएंगे तो sixteen point two eight percent बढ़ाना पड़ेगा उसी वैल्यू को दोबारा लेने के लिए, प्राप्त करने के लिए। अगर one point eleven point one one percent घटाएंगे तो twelve point two five percent बढ़ाना पड़ेगा। अगर thirty three point one three percent से घटाएंगे किसी वैल्यू को तो पचास परसेंट से बढ़ाना पड़ेगा, तभी वही वैल्यू मिलेगी। तो यही सारी चीज़ें हैं, I hope आपको समझ में आई होंगी। इसी के साथ वीडियो को जो है मैं एंड कर रहा हूँ। अगर कोई चीज़ समझ में ना आई होगी तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपको दोबारा से बता दी जाएगी। अगर अगर ट्रिक अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, फैला दो जितने में है। इस टाइम जितने अच्छी तरीके से पकड़ बना सकते हो पकड़ बना लो। जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा, डेट्स आएंगी, वैसे ही पेपर होगा और लड़के सब तैयारी कर रहे हैं तो पेपर का लेवल भी बढ़ जाएगा, कंपटीशन भी बढ़ जाएगा, क्योंकि इस टाइम सभी तैयारी कर रहे हैं। बहुत अच्छा टाइम है तैयारी करने का, अपने बेसिक्स क्लियर करने का, बेसिक्स सीखने का, ट्रिक सीखने का। तो I hope आपको समझ में आएंगे चीज़ें को। अगर अच्छा लगा तो वही है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर कर दीजिए, और अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो पूछिए। Okay, thank you.